नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 4 अगस्त के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। आज के विषयों पर चर्चा करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं आप सभी के लिए हैं। आपको ध्यान में रखना है कि हमारे द्वारा एक वर्कशॉप का आयोजन किया जा रहा है और यह वर्कशॉप 6 अगस्त को शाम के 6 बजे BYJU'S एग्जाम प्रेप ऐप पर जो है प्रसारित किया जाएगा और यह वर्कशॉप सिविल सेवा परीक्षा 2021 की टॉपर Shruti Sharma के द्वारा लिया जाएगा, जहां पर उनके द्वारा इस बात पर चर्चा की जाएगी कि आखिर उन्होंने इस एग्जाम की तैयारी कैसे की। तो आप सभी जो कि सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह वर्कशॉप बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आप सभी को ध्यान रखना है कि इस वर्कशॉप को ज्वाइन करने के लिए आप सभी को अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप सभी को यह भी ध्यान में रखना है कि वीकली करंट अफेयर्स के एक्सप्लेन सीरीज में इस बार हमारे द्वारा प्रवर्तन निदेशालय के छापे के ऊपर चर्चा किया जाएगा, यानी कि कल रात के 8 बजे से इस टॉपिक पर जो है यूट्यूब पर चर्चा किया जाएगा, जिसका लाभ आप उठा सकते हैं। तो इन दोनों न्यूज को आपको ध्यान में रखना है। अब आइए हम इस बात पर चर्चा कर लेते हैं कि आखिर आज के सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले चीन और ताइवान को लेकर के जो न्यूज आया है हम उसकी यहाँ पे चर्चा करेंगे। जिस तरीके से भारत की जनसंख्या आगे चल करके बढ़ने वाली है, हम किस तरीके से उसका लाभ उठा सकते हैं, इसको आधार बना करके जो न्यूज आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करेंगे। तालिबान को लेकर के जो एडिटोरियल आया है हम उसकी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान NDC को लेकर के जो न्यूज आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करेंगे। और सबसे अंतिम में इन्हीं विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर 1 और 13 पर जो है ताइवान को लेकर के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आए हैं और ये टॉपिक समान अध्ययन दो अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़े हुए हैं। तो जिस तरीके से अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष नैन्सी पेलोसी ने ताइवान की यात्रा की है, उसके बाद से इस पूरे क्षेत्र में जो है ताइवान को लेकर के चीन और अमेरिका के बीच में तनाव बढ़ गया है और इसी को लेकर के यहाँ पे चर्चा किया जा रहा है। तो यहाँ पर इस मुद्दे को समझने के लिए कुछ ऐतिहासिक तथ्यों को भी हम पहले जान लेते हैं। अगर हम चीन और ताइवान के बीच का इतिहास देखें तो यहाँ पर यह कहा जाता है कि ताइवान में रहने वाले जो सबसे पुराने आदिवासी लोग हैं वे जो हैं, जो आधुनिक चीन का जो दक्षिणी इलाका है वहां से वहां पर जाकर के बसे थे। अगर हम ताइवान द्वीप की बात करें तो इसकी चर्चा चीनी अभिलेखों में भी मिलती है, जब उस समय के सम्राट के द्वारा इस क्षेत्र का पता लगाने के लिए एक अभियान दल भेजा गया था और यहां पर चीन के द्वारा इसी सब बातों का उल्लेख जो है अपने दावे का समर्थन करने के लिए किया जाता है कि ताइवान जो है चीन का हिस्सा है। लेकिन आपको यह भी ध्यान में रखना है कि ताइवान पर डचों के द्वारा भी शासन किया गया है। ताइवान जो है वह 1624 से लेकर के 1661 तक डच उपनिवेश रहा। इसके बाद जो है चीन के किंग राजवंश के द्वारा ताइवान पर जो है 1683 से लेकर के 1895 तक जो है शासन किया गया। आप इस फिगर में ताइवान की जो भौगोलिक स्थिति है उसको देख सकते हैं। अगर हम ताइवान को लेकर के कुछ और मुख्य तथ्यों की बात करें तो आपको ध्यान में रखना है कि 1895 में जब जापान के द्वारा पहला साइनो जापान युद्ध जो है जीता गया तो उसके बाद जो वहां पर किंग राजवंश था उसने जो है ताइवान को जापान को सौंप दिया। हालांकि द्वितीय विश्व युद्ध में जब जापान हार गया, यानी कि उसने आत्मसमर्पण कर दिया, तो फिर से पूरा का पूरा ताइवान जो है वह चीन के नियंत्रण में चला गया और जो चीन है वह इस पर शासन करना उसने शुरू कर दिया। लेकिन आप सभी को पता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के कुछ ही वर्षों के बाद चीन में जो है गृह युद्ध छिड़ गया और उस समय के जो नेता थे चियांग काई शेक, जिनकी वहां पर सरकार थी, उनकी सेना को जो है माओ जेडांग की जो कम्युनिस्ट सेना थी उसने हरा दिया था। और इसके बाद चियांग काई शेक अपने सहयोगियों के साथ जो है 1949 में ताइवान चले गए थे। अब ताइवान की जो अभी स्थिति है उसको लेकर के बहुत ज्यादा भ्रम है पूरी दुनिया में। आप सभी को ध्यान में रखना है कि ताइवान का जो है अपना संविधान है, वहां पर लोकतांत्रिक रूप से सरकार चुनी जाती है और उसके पास जो है अपना सशस्त्र बल भी है। जैसा कि मैंने कहा कि जो गृह युद्ध चीन में हुआ था जिसमें कि चियांग काई शेक की हार हुई थी और वे जो है अपने सहयोगियों के साथ 1949 में ताइवान चले गए थे, लेकिन वहां पर जाने के बाद उन्होंने जो है यह दावा किया कि पूरे चीन पर जो है उन्हीं का शासन है। और आपको यह भी ध्यान में रखना है कि यहां तक संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भी जो निर्वासित सरकार ताइवान से चल रही थी उसने जो है चीन का जो सीट है वहां पर उसका प्रतिनिधित्व किया था और कई पश्चिमी देशों के द्वारा जो है जो ताइवान में निर्वासित सरकार थी उसे जो है चीनी सरकार के रूप में मान्यता दी गई थी। लेकिन 1970 के दशक में जो स्थिति है वह बदलना शुरू हो गया, क्योंकि बहुत सारे देशों ने यह तर्क दिया कि ताइवान में जो निर्वासित सरकार है और जो मेनलैंड यानी कि जो चाइना है वहां पर जो सरकार है उनमें से अब उन्हें यह डिसाइड करना था कि आखिर असली चीन कौन है, यानी कि असली चीन की सरकार कौन है, क्योंकि जो चीन की मुख्य भूमि है वहां पर करोड़ों लोग रहते थे, जबकि ताइवान की जनसंख्या काफी कम है। और यह कहना कि ताइवान में जो सरकार है वह जो मुख्य भूमि है चीन की, उनके सभी नागरिकों की सरकार होने का दावा करती है, यह जो है कहीं ना कहीं बहुत सारे देशों को रास नहीं आ रहा था। और इसी को देखते हुए बहुत सारे देशों ने जो है जो मुख्य भूमि पर सरकार थी, यानी कि जो चीन की अभी की सरकार है, उसे मान्यता देना शुरू कर दिया। संयुक्त राष्ट्र ने भी 1971 में चीन की सरकार को जो है राजनयिक मान्यता दे दी और जो ताइवान में सरकार थी उसे जो है संयुक्त राष्ट्र से बाहर कर दिया। और इसीलिए एक चुनी हुई सरकार होने के बावजूद, एक संविधान होने के बावजूद जो ताइवान की सरकार है उसको लेकर के पूरी दुनिया में भ्रम की स्थिति दिखाई देता है। अगर हम ताइवान और चीन के संबंधों की बात करें तो आपको ध्यान में रखना है कि 1980 के दशक में चीन और ताइवान के बीच जो संबंध थे उसमें सुधार होना शुरू हुआ, क्योंकि ताइवान ने जो है अपने लोगों की जो चीन यात्राएं हैं वहां पर जो निवेश करने पर प्रतिबंध लगाया गया था, जो नियम बनाए गए थे, उसमें ढील देना शुरू किया था। उसके बाद से जो है हालांकि दोनों देशों के बीच में जो राजनीतिक प्रगति है वो काफी धीमी रही है, लेकिन चीन और ताइवान के बीच में जो निवेश है वो काफी बढ़ा है। और यहां पर एक डेटा ये कहता है कि 1991 से लेकर के 2021 के बीच में ताइवान के बिजनेसमैन के द्वारा चीन में जो है कुल 193.5 बिलियन निवेश किया गया, यानी कि ताइवान के द्वारा चीन में जो है भारी मात्रा में निवेश किया गया है। बहुत सारे लोग जो है इसका समर्थन भी करते हैं, बहुत सारे लोग जो है इसके विरोध में भी हैं। यानी कि बहुत सारे लोग का ये कहना है कि ताइवान को जो है चीन पर बहुत ज़्यादा निवेश नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे ताइवान जो है चीन पर डिपेंडेंट हो जाएगा। कुछ लोगों का ये कहना है कि अगर ताइवान ने चीन में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश किया तो चीन जो है इस निवेश को बचाने के लिए जो है ताइवान पर कोई हमला नहीं करेगा। तो इसको लेकर के भी, यानी कि निवेश को लेकर के भी बहुत सारे अलग-अलग मत है। हालांकि चीन ने जो है ताइवान के सामने एक देश दो प्रणाली का विकल्प रखा था। इसमें यह कहा जाता है कि अगर ताइवान चीन में मिल जाता है तो चीन जो है ताइवान को जो है कुछ हद तक स्वायत्तता की अनुमति दे सकता है, जैसा कि उसने हांगकांग को ऑफर किया था और इसी के तहत 1997 में हांगकांग जो है चीन का हिस्सा बना था। लेकिन हाल के दिनों में जिस तरीके से चीन के द्वारा हांगकांग पर शासन किया गया है, उससे ताइवान में यह आशंकाएं बढ़ी हैं कि अगर ताइवान चीन में मिल जाता है तो उसकी स्वायत्तता जो है वह धीरे-धीरे चीन के द्वारा समाप्त कर दी जाएगी, जैसा कि उन्होंने हांगकांग के साथ किया है। अगर हम ताइवान के मुद्दे पर भारत के रुख की बात करें तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि भारत और ताइवान के जो रिश्ते हैं वह हम नॉर्मली कह सकते हैं, क्योंकि वैसे तो भारत का ताइवान के साथ कोई भी औपचारिक राजनयिक संबंध नहीं है और भारत भी जो है वन चाइना पॉलिसी का समर्थन करता है। लेकिन चूंकि हमारे संबंध ताइवान के साथ अच्छे हैं, इसीलिए जो है ताइवान और भारत के बीच में जो राजनयिक कार्य होते हैं उनको निपटाने के लिए जो है दोनों ने जो है एक दूसरे के देश में अपने कार्यालय खोले हैं। तो भारत ने जो है ताइवान में भारत ताइवान एसोसिएशन के नाम से जो है एक कार्यालय खोला है, जहां पर भारत के द्वारा एक वरिष्ठ राजनयिक हमेशा तैनात रहता है। उसी तरीके से ताइवान ने जो है नई दिल्ली में ताइपे आर्थिक और सांस्कृतिक केंद्र नाम से जो है एक कार्यालय की स्थापना की है और ये दोनों कार्यालय जो है एक साथ 1995 में एक दूसरे के देश में खोले गए थे। भारत और ताइवान का संबंध है वो मुख्यतः वाणिज्य, संस्कृति और शिक्षा पर केंद्रित है। लेकिन चीन के कारण जो है भारत और ताइवान ने जो है अपने रिश्तों को जानबूझ करके लो प्रोफाइल में रखा है, लेकिन भारी मात्रा में जो बिजनेस है वो भारत और ताइवान के बीच में होता है। लेकिन जब से चीन ने जो है लद्दाख की सीमा पर भारत के साथ जो है धोखा किया है कह सकते हैं, या फिर अपना दबाव जो बढ़ाया है, उसके बाद से भारत ने जो है ताइवान के साथ अपने संबंधों को खुले तौर पर स्वीकार करना शुरू कर दिया है। और ताइवान के मुद्दे पर अगर हम चीन और अमेरिका के रुख की बात करें, रिश्तों की बात करें, तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि भारत की तरह अमेरिका भी जो है वन चाइना पॉलिसी का समर्थन करता है, लेकिन यहां पर अमेरिका के द्वारा जो है ताइवान को भारी मात्रा में हथियार बेचे गए हैं और अमेरिका लगातार ये कहता रहा है कि अगर चीन ने जो है ताइवान पर हमला किया या फिर सैनिक कार्रवाई करके ताइवान को अपने मिलाने का प्रयास किया तो इसका पुरजोर विरोध जो है अमेरिका के द्वारा किया जाएगा। और इसीलिए जब भी चीन के द्वारा ताइवान पर दबाव बनाने का प्रयास किया जाता है तो अमेरिका जो है ताइवान के समर्थन पर खड़ा हो जाता है।
और इस बार जब अमेरिकी प्रतिनिधि सभा की अध्यक्ष नैन्सी पेलोसी ताइवान की यात्रा पर गई तो यहां पर चीन ने जो है कड़े शब्दों में इसका विरोध किया, लेकिन यहां पर अमेरिका ने जो है इसे अमेरिका और ताइवान का मुद्दा बताया। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको आप जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। इस न्यूज पर जो है, जो इसका टॉपिक है उस पर हमने काफी चर्चाएं की हैं और टॉपिक क्या है, रिपनिंग द डेमोग्राफिक डिविडेंड। और ये टॉपिक समान अध्ययन दो शासन और समान अध्ययन तीन आर्थिक विकास से जुड़ा हुआ है। तो डेमोग्राफिक डिविडेंड यानी कि जनसंख्या के लाभांश के ऊपर जो है हमने काफी चर्चाएं की हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट जो है जारी किया गया है, जिसमें यह अनुमान लगाया गया है कि पूरी दुनिया की आबादी जो है वह 2050 तक 9.8 अरब हो जाएगी। लेकिन अगर हम भारत की बात करें तो इसमें भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। कहा गया है कि भारत जो है 2023 तक जनसंख्या के मामले में चीन से आगे निकल जाएगा और उसके बाद भी भारत की जो संख्या है वह लगातार आगे बढ़ती रहेगी। जहां 2050 में चीन की जो संख्या है वह 1.3 बिलियन होगी, लेकिन यहां पर भारत के बारे में यह कहा गया है कि 2050 तक भारत की जो जनसंख्या है वह 1.7 बिलियन तक पहुंच जाएगी, जिसमें से केवल 330 मिलियन लोग ही 60 वर्ष के या फिर उससे ज्यादा आयु के होंगे। तो यहां पर कहने का मतलब यह है कि भारत की जनसंख्या बढ़ेगी, लेकिन जो भारत में कामकाजी आबादी है, जो कार्यबल है, उसमें भी जो है लगातार बढ़ोतरी अभी जारी रहेगा। यानी कि भारत को जो जनसंख्या के लाभांश है वह लगभग 30 वर्षों तक अभी और मिलने वाला है। अब यह हम पर डिपेंड करता है कि जो हमारे कामकाजी लोग हैं हम उनका इस्तेमाल किस तरीके से कर पाते हैं। जैसा कि हमने इस टॉपिक पर नॉलेज सीरीज में भी चर्चा किया है, वहां पर जनसंख्या के लाभांश को लेकर के मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट चर्चाएं की हैं कि आखिर ये क्या होता है, तो आप उस लेक्चर को भी जाकर के सुन सकते हैं। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो पॉपुलेशन होता है, जो एक राष्ट्र का जनसंख्या होता है, वही राष्ट्र के लिए जो है आगे बढ़ने का सबसे बड़ा हथियार भी होता है। अगर हमने हमारे कार्यबल को सही तरीके से शिक्षित किया, उन्हें ट्रेनिंग दिया, उन्हें कौशल सिखाया, तो यहाँ पर ये जो आने वाले 30 वर्ष हैं उसमें भारत की जो आगे बढ़ने की रफ्तार है वह काफी तेज हो सकती है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमें इस बात पर ध्यान देना है कि हम किस तरीके से जो कामकाजी आबादी है उसे जो है सही अवसर प्रदान करें। यहां पर कुछ नई डेटा दिए गए हैं जिसको कि आप लोग जरूर नोट डाउन कर लेंगे। यहां पर जो है डेलाइट इनसाइट्स जो मैगजीन है उसमें सितंबर 2017 में जो बात कही गई थी उसको यहां पर उल्लेख किया गया है, जिसमें कहा गया था कि भारत का जो संभावित कार्यबल है यानी कि जो कामकाजी आबादी है वह जो है 885 मिलियन से बढ़ करके आने वाले दो दशकों में, यानी कि लगभग 2050 की बात हो रही है यहां पर, 1.08 बिलियन तक पहुंच जाएगा। उसी तरीके से मैकिन्से एंड कंपनी की जो रिपोर्ट है जिसका नाम था इंडिया एट टर्निंग पॉइंट, जो कि 2020 में जो है रिलीज किया गया था, उसमें भी ये कहा गया था कि जो कामकाजी आबादी है भारत की उसमें लगातार वृद्धि होगा और अगर जो है हमने अपने देश के आधारभूत ढांचे के ऊपर ज्यादा काम किया, यानी कि अगर हमने डिजिटलीकरण को बढ़ावा दिया, अगर हमने आपूर्ति श्रृंखलाओं को ठीक कर दिया, शहरीकरण हमने सही तरीके से किया, स्वास्थ्य, शिक्षा, सुरक्षा पर अगर हमने अधिक ध्यान दिया, तो यहां पर 2030 तक जो है जो भारत की जो कामकाजी आबादी है वह जो है भारत के जीडीपी में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देगी। लगभग 2030 तक जो है 112 मिलियन नौकरियां जो हैं यहां पर पैदा होंगी। अतिरिक्त 2.5 ट्रिलियन डॉलर का जो आर्थिक मूल्य है यानी कि जो जीडीपी में बढ़ोतरी है वह आपको यहां पर देखने को मिलेगा। तो यहां पर जो भी रिपोर्ट आप देख लें उसमें सभी में यह कहा गया है कि भारत में जो है कामकाजी आबादी जो है अगले 30 वर्षों तक ज्यादा रहने वाली है, कमोबेश दुनिया में सबसे ज्यादा। लेकिन ये जो कामकाजी आबादी है अगर हमने उसे शिक्षा, स्वास्थ्य और जो कौशल है वो नहीं सिखाया, वह सही तरीके से उनको नहीं दिया, तो यहां पर जो भारत का सबसे बड़ा हथियार बन सकता था यानी कि जो उसकी जनसंख्या, जो कामकाजी आबादी है वह जो है भारत को नई ऊंचाइयों पर ले जा सकती थी, वह जो है भारत पर कहीं ना कहीं बोझ बन जाएगा। लेकिन यहां पर कुछ चुनौतियां भी हैं, जैसे मैंने यहां पर आपको बताया है कि भारत में जो कुल कार्यबल है उसमें जो कुशल श्रमिक है उनकी संख्या काफी कम है। अगर हम इसकी कंपैरिजन करते हैं चीन से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, तो आपको देखने को मिलेगा कि चीन में जो कुल कामकाजी आबादी है यानी जो कार्यबल है उसका 24% ऐसा आबादी है जिसके पास कोई ना कोई कौशल है। उसी तरीके से अगर हम यूएसए की बात करें तो यहां पर यह प्रतिशत और भी बढ़ जाता है, यह प्रतिशत है लगभग 52%। अगर हम ब्रिटेन की बात करें तो यह है 68% और जापान की बात करें तो यहां पर पूरी कामकाजी आबादी में जो कुशल श्रमिकों का अनुपात है वह लगभग 80% है, यानी कि 100 में से 80 लोगों के पास कोई ना कोई कौशल है। जबकि अगर हम भारत की बात करें तो यहां पर यह जो अनुपात है वो मात्र 3% का है, यानी कि भारत में 100 में से मात्र 3 लोग ऐसे हैं जिनके पास कोई ना कोई कौशल होता है। तो अगर हम अपने कामकाजी आबादी को कौशल नहीं सिखाएंगे तो जिस तरह का फायदा जो हमें इन लोगों से मिल सकता था वो फायदा भारत को नहीं मिल पाएगा। और इसीलिए यहां पर लेखक के द्वारा भी बार-बार ये कहा गया है कि हमें जो है, जो हमारी कार्यशील आबादी है, काम करने वाली जो आबादी है, उसके रोजगार योग्यता, उनके स्वास्थ्य, उनकी शिक्षा, उनका जो व्यवसायिक प्रशिक्षण है, उनका जो कौशल है, उसके ऊपर जो है ज्यादा खर्च करना पड़ेगा, तभी जाकर के जो है हम जो है अपनी जनसंख्या का लाभ उठा सकते हैं, जिसे हम कहते हैं जनसंख्यिकीय लाभांश। तो इस मुद्दे पर पहले भी काफी चर्चाएं हुई हैं, लेकिन कुछ नए बातें थे यहाँ पर जिसको कि आपको नोट डाउन कर लेना था। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 7 पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है teaching the Taliban the wrong lesson, और टॉपिक समान अध्ययन 2 अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। तो काफी महत्वपूर्ण एडिटोरियल है ये, और यहाँ पर इस बात का उल्लेख किया गया है कि जिस तरीके से पूरी दुनिया के देश धीरे-धीरे तालिबान में अपने जो कॉन्सुलेट हैं उनको खोलते जा रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं तालिबान का जो मनोबल है वो बढ़ रहा है और उसकी जो मंशा थी कि पूरी दुनिया जो है उसे रिकॉग्नाइज करे, वह इस चाल में भी कामयाब होता दिख रहा है। आप सभी को ध्यान रखना है कि भारत ने जो है अफगानिस्तान की स्थिति पर चर्चा करने के लिए उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में जो 2 दिवसीय सम्मेलन बुलाया गया था उसमें भाग लिया, और इसी को लेकर के यहां पर लेखक का यह कहना है कि हमारी जो पहले की नीति थी कि हम तालिबान के साथ बात नहीं करेंगे, हम कहीं ना कहीं उससे भटकते नजर आ रहे हैं, और हमारे साथ साथ दुनिया के जो लोकतांत्रिक देश हैं वो भी जो है एक आतंकवादी संगठन यानी कि तालिबान का जो शासन है अफगानिस्तान में उसको कहीं ना कहीं मान्यता दे रही है। यहां पर आपको ध्यान में रखना है, इस बात की चर्चा की गई है कि जिस तरीके से संयुक्त राज्य अमेरिका और तालिबान के बीच में दोहा समझौता हुआ था, आप सभी को पता है कि 29 फरवरी 2020 को जो है संयुक्त राज्य अमेरिका और तालिबान के बीच में जो है दोहा समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे, जिसको कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के द्वारा भी समर्थन दिया गया था। और ये जो समझौता था उसमें 4 शर्तें थीं। इसमें जो पहली शर्त थी वो ये थी कि तालिबान जो है यह गारंटी देगा कि वह अमेरिका और उसके सहयोगियों की सुरक्षा के खिलाफ अपनी जमीन का जो इस्तेमाल है वह नहीं होने देगा। यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी समूह वहां पर रह करके काम करते हैं अमेरिका के खिलाफ, वह उसे नहीं होने देगा। यह पहली बात यहां पर कही गई थी। दूसरी बात यहां पर यह कही गई थी कि यूएस और जो गठबंधन की सेना है वह जो है एक समय सीमा के भीतर जो है अफगानिस्तान छोड़ करके चली जाएगी। जो यहां पर तीसरी बात कही गई थी वो ये थी कि अफगानिस्तान का राजनयिक पहल ढूंढा जाएगा, यानी कि जो राजनीतिक समझौता है उस पर बल दिया जाएगा और तालिबान जो है वह अफगान की सरकार के साथ बातचीत करेगी। चौथा बात यहां पर यह था कि तालिबान जो है अफगानिस्तान में युद्ध विराम की घोषणा करेगा। तो ये चार बातें जो है दोहा समझौते में किया गया था। लेकिन यहां पर लेखक के द्वारा यह कहा जा रहा है कि तालिबान के द्वारा इसमें से सिर्फ एक बात को जो है माना गया है, और वह एक शर्त जो है वो सिर्फ ये है कि अमेरिका और उसके गठबंधन की जो सेनाएं थी उन्होंने जो है 31 अगस्त 2021 तक अफगानिस्तान से अपने सैनिकों को वापस बुला लिया। इसके अलावा यहां पर जो तीन बातें थी उसमें से कोई भी पूरा नहीं किया गया है। अभी भी जो तालिबान है वह अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादियों की हेल्प करता है, उसने जो है युद्ध का रास्ता अपनाया, वहां की जो चुनी हुई अफगानी सरकार थी उसको उखाड़ फेंका। यानी कि इन चार में से सिर्फ एक बात जो है पूरा हुआ, और वो बात था कि अमेरिका अपने सैनिकों को वहां से वापस बुलाएगा। लेकिन फिर भी इसके बाद जिस तरीके से दुनिया के सारे देश तालिबान में जो है अपने कॉन्सुलेट खोलते जा रहे हैं, वह कहीं ना कहीं तालिबान को रिकॉग्नाइज करने की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं। यहां पर यह कहा गया है कि अभी भी दुनिया के बहुत सारे देशों ने जो है तालिबान को मान्यता नहीं दिया है, फिर भी जो है बहुत सारे देश अफगानिस्तान में जो है अपने राजनयिक मिशन संचालित कर रहे हैं। हालांकि तालिबान के सत्ता में आने के बाद चीन, रूस, ईरान और पाकिस्तान ऐसे देश थे जिन्होंने अपने जो कॉन्सुलेट थे वहां पर उसको बंद नहीं किया था। लेकिन जिन देशों ने वहां पर अपने कॉन्सुलेट को बंद किया था उन्होंने जो है अब फिर से वहां पर अपने कॉन्सुलेट को खेलना शुरू कर दिया है, जिनमें जो है मध्य एशियाई देश भी शामिल हैं, सऊदी अरब, कतर, संयुक्त अरब अमीरात, तुर्की, इंडोनेशिया, जो खाड़ी के देश हैं वो भी शामिल हैं। और अब भारत ने भी ये फैसला किया है कि वह अपना जो दूतावास है अफगानिस्तान में, जो कॉन्सुलेट है, उसे जो है खोलेगा। तो यहाँ पर भारत ने भी एक तरह से कहीं ना कहीं तालिबान के साथ बातचीत के रास्तों को खोल दिया है, जो कि यहाँ पर लेखक के अनुसार गलत है। यहाँ पर लेखक का ये कहना है कि तालिबान की सत्ता वहां से जाने के बाद भारत ने जो है अफगानिस्तान का बहुत ही मदद किया।
भारत की जो नीति थी अफगानिस्तान को लेकर के वो काफी स्पष्ट थी। जैसे यहां पर यह कहा गया था कि भारत तालिबान के साथ कोई भी संबंध नहीं रखेगा। यहां पर भारत ने यह भी फैसला किया था कि वह अहमद शाह मसूद का जो नेतृत्व वाली नॉर्दर्न अलायंस है उसका जो है समर्थन करेगा। जो भी शरणार्थी अफगानिस्तान से भारत आएंगे वह उनको आश्रय भी देगा। और इसी नीति की वजह से 2001 से 2021 की अवधि में जब वहां पर एक चुनी हुई सरकार थी, उस समय भारत और अफगानिस्तान के बीच में संबंध थे वो काफी अच्छे थे और इसीलिए कहीं ना कहीं अफगानिस्तान ने जो है भारत को अपना पहला रणनीतिक भागीदार भी बनाया था। लेकिन जिस तरीके से तालिबान के द्वारा अफगानिस्तान को हथियाया गया है, वहां की सरकार को उखाड़ करके फेंका गया है, उसके बाद भारत का जो रुख है तालिबान के प्रति उसमें काफी नरमी देखी जा रही है और भारत डायरेक्टली जो है अब तालिबान से बातचीत करना चाह रहा है। इसके पीछे भी बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, बहुत सारे लोग इसके सपोर्ट में भी है, लेकिन यहाँ पर जो एडिटोरियल है उसमें यह कहने का प्रयास किया गया है कि कहीं ना कहीं ऐसा करने से तालिबान के द्वारा जो क्रूरता अभी वहां पर दिखाई जा रही है उसका समर्थन जो है दुनिया के देश कर रहे हैं। यहां पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि सत्ता में आने के बाद तालिबान ने जो है औरतों पर, लड़कियों पर कई तरीके प्रतिबंध लगाए हैं। वहां पर अभी भी जो लड़कियां हैं वह स्कूलों में नहीं जा पा रही हैं, महिलाएं काम नहीं कर पा रही हैं। रोजाना तालिबान के द्वारा जो है कुछ ऐसे फरमान जारी किए जा रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं वहां के लोगों की जो आजादी है उसको कुचल रहे हैं। और एक तरीके से अगर दुनिया के देश अफगानिस्तान में अपने कॉन्सुलेट को खोलेंगे तो कहीं ना कहीं जो तालिबान का एक सपना है कि पूरी दुनिया उसे जो है तालिबान में एक सरकार के रूप में मान्यता दे, यह जो है उनके लिए काफी आसान हो जाएगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां पर उठाया गया है, जिस तरीके से पूरी दुनिया के देश अब जो है अफगानिस्तान में अपने मिशन को चला रहे हैं उसको लेकर के। तो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 11 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है cabinet nod for climate pledge और ये टॉपिक समान अध्ययन 3 पर्यावरण से जुड़ा हुआ है। तो यहां पर यह कहा जा रहा है जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसने बुधवार को पेरिस जलवायु समझौते के तहत भारत का जो अद्यतन राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान है, जिसे हम बोलते हैं NDC, उसको जो है मंजूरी दे दिया है।
आपको ध्यान में रखना है कि जो पेरिस समझौता हुआ है उसके अनुसार हर देश को जो है यह बताना है कि वह किस तरीके से अपने देश में ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कमी करने वाला है और इन सभी देशों को हर पांच साल में जो है अपनी जो योजनाएं हैं उसको लेकर के एक रिपोर्ट जो है जारी करनी होती है, जिसे हम कहते हैं राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान यानी कि NDC. भारत ने जो है 2015 में जो है अपना पहला NDC जारी किया था और जो पहला NDC था उसमें यह कहा गया था कि भारत जो है अर्थव्यवस्था की जो उत्सर्जन तीव्रता है, यानी कि जो 2005 में भारत की जो उत्सर्जन तीव्रता थी उसके स्तर से उत्सर्जन तीव्रता में जो है 30 से 35% तक का कमी करेगा। उस तरीके से यहां पर यह कहा गया था कि भारत जो है 2030 तक जो गैर जीवाश्म आधारित ऊर्जा संसाधन हैं और उससे जो बिजली प्राप्त होगी उसके प्रतिशत में भी इजाफा करेगा और हमारी जो विद्युत क्षमता है उसका 40% जो है वह इन क्षेत्रों से आएगा। यहां पर तीसरा लक्ष्य रखा गया था कि भारत जो है अपने देश में अतिरिक्त वन और वृक्षों को लगाएगा, जिससे कि 2030 तक अतिरिक्त 2.5 से 3 गीगाटन कार्बन डाइऑक्साइड सिंक जो है भारत में तैयार किया जाएगा। तो ये तीन बातें जो है भारत ने अपने पहले प्रतिज्ञा में प्रस्तुत की थी। अभी आपको ध्यान में रखना है कि 2021 में जो है जब भारत के प्रधानमंत्री ग्लासगो में कोप 26 की बैठक में जो है सम्मिलित हुए थे तो वहां पर उनके द्वारा कुछ पांच लक्ष्यों को जो है सूचित किया गया था, उनकी घोषणा की गई थी। और ये पांच लक्ष्य थे कि भारत जो है जो उसका जो है गैर जीवाश्म ईंधन ऊर्जा है उसे जो है 500 गीगावाट तक बढ़ा देगा। और जो दूसरी बात यहां पर कही गई थी उसमें यह कहा गया था कि भारत 2030 तक अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं का 50% जो है वह गैर जीवाश्म ईंधन ऊर्जा से पूरा करेगा, यानी कि यहां पर जो टारगेट है उसको बढ़ाया गया। उसी तरीके से यहां पर यह कहा गया कि भारत जो है 2030 तक जो है कोशिश करेगा कि उसका जो कार्बन उत्सर्जन है वह कम से कम एक बिलियन टन तक कम हो जाए। उसी तरीके से जैसा कि मैंने कहा कि भारत ने यह प्रतिज्ञा की थी कि 2005 में जो उत्सर्जन की तीव्रता थी उसके स्तर से 30 से 35% की कमी जो है भारत के द्वारा किया जाएगा।
तो उसको जो है यहां पर जो है बढ़ा करके 45% कर दिया गया। उसी तरीके से प्रधानमंत्री के द्वारा यह कहा गया कि भारत 2070 तक जो है क्या कर लेगा, नेट जीरो लक्ष्य हासिल कर लेगा, यानी कि भारत जितना कार्बन उत्सर्जन करेगा उतना ही कार्बन को सिंक भी करेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं नेट जीरो। तो 2070 तक भारत जो है नेट जीरो का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा। तो ये कुल 5 नई घोषणाएं जो है भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा कोप 26 की बैठक में किया गया था और इन्हीं 5 घोषणाओं को जो है, लक्ष्यों को जो है यहां पर केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा मंजूरी दी गई है, जो हमारा नया राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान है उसमें। तो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है, जो बातें मैंने आपको बताई हैं उसको आप लोग जरूर ध्यान से यहां पर नोट कर लेंगे। आइए अब इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहां पर क्वेश्चन नंबर 1 है, ताइवान के प्रति चीन की नीति और इस मुद्दे पर अमेरिका के रुख से क्षेत्र में तनाव बढ़ गया है, इस मुद्दे की जांच करें और इस पर भारत की स्थिति की चर्चा करें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, मैंने आपको सारे ऐतिहासिक तथ्य बताए हैं, जो चीन और ताइवान के बीच में संबंध है उसके बारे में भी मैंने आपको बताया है, भारत जो है ताइवान के मुद्दे पर क्या कहता है इसके बारे में भी आपको जानकारी है। तो इन सभी मुद्दों को जो है आप यहां पर उल्लेख कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। क्वेश्चन नंबर 2 है, भारत को अपने जनसंख्या के लाभांश को प्राप्त करने के लिए गुणवत्तापूर्ण स्कूल और उच्च शिक्षा के साथ-साथ स्वास्थ्य सेवा में निवेश करने की आवश्यकता है, इस कथन की समीक्षा करें। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, और यहां पर आप सभी को यह ध्यान में रखना है कि जो डेटा है वो काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो जो भी बातें मैंने आपको यहां पर कही हैं जनसंख्या के लाभांश को लेकर के, आप उसका उपयोग जो है कर सकते हैं। नॉलेज सीरीज में इस टॉपिक पर चर्चा हुई है, उसमें मैंने आपको बहुत सारे डेटा दिए हैं, आप उसको सुन करके भी आसानी से इसका उत्तर लिख सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का ये समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। टॉपिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप उनको एक बार रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।